सुप्रवाद बच्चों, आप सभी बच्चों का विद्यानी के तन में बहुत-बहुत स्वागत है और मैं हूँ सुनीता स्रिवास्तोव बच्चों, चलिए आज हम सुरू करेंगे अनुछेद लेखन आपके एक्जाम बहुत नजदीक हैं और कई बच्चों के एक्जाम हो भी रहे होंगे तो इस समय अनुछेद लेखन की आवशक्ता आपको अवश्य होगी तो कुछ जो बहुत ही महत्वपुर्ण अनुछेद हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी तो आज मैं सबसे पहले आपके साथ शेयर करने जा रहे हूँ युवा वर्ग और समाज सुधार बच्चों अगर हम सच कहें तो किसी भी देश की जो युवा पिढ़ी है वो उस देश की रीड की हड़ी होती है और इतिहास साक्षी है कि जब-जब समाज में परिवर्तन हुए हैं तो वो एक ससक्त, सजग, कर्मट, युवा पिढ़ी के द्वारा ही हुए हैं फिर वो चाहे समाजे कुरीतियों के लिए हुआ हो या सतनता प्राप्ते के लिए हुआ हो या देश की सुरक्षा भी हमारे युवा वर्ग पर ही होता है तो आईए हम सुरू करते हैं यहाँ पर युवा वर्ग और समाज सुधार तो हम सबसे पहले देखें यहाँ पर जिन बिंदूओं को लेकर चलेंगे उन में सबसे पहले हम यहाँ पर करेंगे वर्तमान इस्थिती यानि हमारे समाज की जो वर्तमान इस्थिती है उसके बारे में फिर हम करेंगे युवा वर्क का क्या दाईतो है समाज के प्रती उसके बारे में और आखिर में हम समाज सुधार के उपायों के बारे में चर्चा करेंगे इस अनुछेद के माद्य हम से तो यहां जैसे कि आपको पता ही है कि हमारा जो देश है वो बहुत ही बड़ा है तो हमारे इस विशाल देश में देश के विकास की ओर जो भी कदम बढ़ाये गए हैं बहुत ही जादा कदम बढ़ाये गए हैं फिर भी यहां की समाजिक स्थिती चिंता जनक है जीवन व्यतीत करना उतना सरल और सहज नहीं जितना की प्रतीत होता है यहां हर कदम पर जाती, वर्ग, वर्ण भेद, इर्श्या, द्वेस, भष्टाचार, महंगाई और बीरोजगारी आदी ऐसी अनेक बहुत सारी समस्याएं हैं जिनको हमारा समाज झेल रहा है जिन से आज युवा वर्ग भी ग्रसित है चारो और लड़ाई जगडों का महौल है कहीं हरताल होते हैं, कहीं आंदोलन होते हैं, कहीं तोड़ फोड होता है और यहां तक की रेल की पट्रियां तक भी लोग नहीं छोड़ते उनको भी वे अपनी चपेट में ले लेते हैं, उनका भी नुक्सान करते हैं अब आतंक की घटनाए घटित हो रही हैं और जगा जगा आपने देखे होंगे कि बहुत सारे लोग आंदोलन भी करने पर उतारू हो जाते हैं बच्चे कुछ कर नहीं सकते और ब्रिध हतासें ऐसे समय में युवा वर्ब का दाई तो है कि वह समाज को सुधारने में प्रतन सील हो समाज में जब कभी भी परिवर्तन आया है उसका स्रे युवा वर्ब को ही जाता है उनका साहस, उनका उच्सा, उनका द्रड़ निश्चे होना, सीमास में रहे कर सभी चुनोतियों का सामना करने में वे सक्षम होते हैं समा सुदार का सबसे उप्योगी उपाय जन जागरन है अगर हम जन जन को जागरित करें, उनको हर समस्याओं से आउगत कराएं और उनका निवारन अगर हम उन्हें बताएं तो हम जनजन को जागरित कर सकते हैं उसके लिए अपने आपको समर्पित करने के आउशक्ता होगी सभी छेत्रों में शिक्षित और योग्य बनकर ऐसे आदर्स प्रस्तूत करने होंगे जो दूसरों को दिसा निर्देश दे सके और उन्हें अपने विकास की मुख्य धारा में हम सिक्षित करके जोड सकते हैं और जब हम ऐसा कर पाएंगे जब हमारी युवाशक्ती ऐसा कर पाएगी निश्चित ही हमारे समाज में सुधार होगा युवा संगठन, ठहरेवान, विवेकशिल और दूर दृष्टा होंगे तब ही वे समाज सुधार का महान कारिय कर सकेंगे तो आज आशक्ता है हमारे युवाशक्त को कि वो सामने आएं और हमारे समाज में फैली हुई इतनी सारे गंदगियों को दूर करें और हमारे समाज का सुधार करें तो बचों, यहाँ पर मैंने बहुत ही छोटा सा अनुचेद आपके लिए लेकर आई हूँ, आप इसे अपनी तरह से भी लिख सकते हैं या आप इनमे कुछ और जोड कर इस अनुचेद को बहुत थी सुन्दर ढंक से लिख कर अपनी अपुर्व लेखनी कला का परिजय दे सकते हैं, तो आप इसे अपनी नोट बुक में नोट करें और हेल्प लेकर आप अपने लिए दुसरा अनुचेद लेखन तयार करें और अपने लेखनी का उदाहरन दें, तो इस तरह से आप युवा वर्ग और समाज सुधार के अनुचेद को लिख सकते हैं, मैं मिलूंग आप छे दुसरे अनुचेद लेखन में तब तक आप अपनी पढ़ाई जारी रखें, थेंक्यू बच्चो, हैव अनाइस टे,